दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel future academy 2.0 में। तो दोस्तों आज का हमारा जो सेशन है वह square root से है, यानी इस तरह की संख्याओं का आप लोग मान कैसे ज्ञात करेंगे बेहद आसान तरीके से देखेंगे, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन को देखते एग्जाम में बच्चे घबरा जाते कि इसका मान कैसे ज्ञात करेंगे। तो मैं बहुत ही सरल तरीके से बताऊंगा। इस इस तरह के मान को ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हमें एक चीज़ याद होनी चाहिए, एक से लेकर दस तक की संख्याओं का वर्ग क्या होता है वो याद होना चाहिए। तो इससे हम लोग इसको हल करेंगे। देखिए अगर आप लोगों को कोई कह देगा कि कड़ी में सोलह का मान क्या होगा तो आप लोग बता सकते हैं चार होगा। कड़ी में पच्चीस का मान क्या होगा तो आप लोग बोल सकते हैं कि पाँच होगा। इस तरह की संख्याओं का मान ज्ञात करने में बहुत ही आसानी होती है, लेकिन इस तरह की संख्याओं का मान ज्ञात करना पड़ जाएगा तो हमें ज्ञात करने में थोड़ा सा दिक्कत होती है। तो इसलिए मैं आज की वीडियो में इसी तरह के क्वेश्चन को लिया हूँ, कैसे हल करेंगे उसको देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर कड़ी में बारह का मान दिया हुआ ना, कड़ी में बारह, इसका मान कैसे ज्ञात करेंगे इसको देखिएगा। कड़ी में बारह, देखिए कड़ी में बारह है, तब कड़ी में बारह किस संख्या के वर्ग के में आएगा? ये एक तो आएगा तीन के वर्ग में और एक आएगा सोलह, इन दोनों के बीच में आएगा, इन दोनों के बीच वाली संख्या में वर्ग आएगा। तो देखिए हम कड़ी में बारह को क्या लिख सकते हैं, कड़ी में बारह को लिख सकते हैं नौ प्लस में तीन लिख सकते हैं, नौ प्लस में तीन लिख सकते हैं, और दूसरा क्या लिख सकते हैं सोलह माइनस चार लिख सकते हैं। नौ प्लस में तीन, सोलह माइनस में चार, दोनों लिख सकते हैं। ठीक, अब देखिए इससे नौ प्लस में तीन कैसे हल करेंगे, तो कड़ी में नौ का मान यानी नौ का घनमूल क्या होगा, घनमूल नहीं वर्गमूल क्या होगा, तो तीन होगा। ठीक, फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर साइन क्या है, प्लस का है, तो हम लोग प्लस लगाएंगे। फिर उसके बाद ये थ्री है तो थ्री को ऊपर लिखेंगे, बटे में इसका दुगुना तीन गुणे में दो कर देंगे, तीन दूना के छः हो जाएगा। अब देखिए तीन एक कम तीन, तीन दूना के छः, यानी हमें मिला क्या तीन प्लस एक बटे दो मिला। अब इससे हम लोग इसमें भाग करेंगे या फिर इसको जोड़कर भाग करिए, दोनों तरीके से आंसर आएगा। तो पहले हम लोग भाग कर ले रहे हैं, इसमें भाग करेंगे हम लोग तो दशमलव पाँच मिलेगा, यानी हमारा आंसर क्या होगा तीन दशमलव पाँच हमारा आंसर हो गया। अब देखिए हमने नौ प्लस में थ्री से हल किया, कड़ी में बारह का मान आप लोग कैलकुलेटर से हल कर सकते हैं, सही आएगा, एकदम एक्यूरेट मान सही देगा। अब देखिए सोलह से हम कैसे हल करेंगे, तो इसको हम लिख सकते हैं सोलह का वर्गमूल क्या होगा चार होगा। अब देखिए यहाँ पर माइनस है तो माइनस, अब बटे ए चार है तो चार हमने लिख लिया। अब यहाँ पर ये मत करने लगिएगा कि इसका वर्ग निकल रहा है, इसका वर्गमूल निकल रहा है चार का, तो हम दो दो लिख दें। अगर ऐसे करेंगे तो हमारा आंसर गलत हो जाएगा। देखिए अब यहाँ पर चार लिख दिया, अब चार का दो गुना में, इसमें चार में दो से गुणा करके हम यहाँ पर लिख देंगे चार दूना के आठ, इसका दो गुना यहाँ पर लिखना है हर में। अब चार एक कम चार दूना के आठ, यानी एक बटे में दो हमें मिला, तो हमें यहाँ पर पूरी संख्या की मिली क्या मिली चार माइनस एक बटे में दो। अब इससे हम लोग भाग देंगे इसमें तो हमें क्या मिलेगा दशमलव पाँच मिलेगा।
अब देखिए इसमें से घटा दीजिए, चार माइनस दशमलव पाँच हम लोग घटाएंगे तो तीन दशमलव पाँच हमारा आंसर होगा। तो I hope दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग दोनों तरीके समझ में आ गए होंगे, तो दोनों तरीके से आंसर सही आएंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, एक कमेंट जरूर करिएगा कि वीडियो कैसी लगी, और वीडियो अच्छी ना लगे डिसलाइक कर दीजिएगा। और डिसलाइक करने के बाद कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए हमें किस कारण से वीडियो अच्छी नहीं लगे। चलिए दूसरे टाइप की क्वेश्चन की ओर चलते हैं, उसको कैसे हल करेंगे उसको देखिएगा। देखिए हमने पहला क्वेश्चन, हमने पहला क्वेश्चन हल कर लिया। अब इसका मान क्या आ गया, तीन दशमलव पाँच, ठीक, तीन दशमलव पाँच इसका आंसर आ गया। अब देखिए इसका मान ज्ञात करेंगे तो क्या आएगा, यानी कड़ी में अट्ठाईस का मान। तो ये देखिए कड़ी में अट्ठाईस का मान किन दो संख्याओं के वर्गों के बीच में पड़ेगा, तो देखिए कड़ी में अट्ठाईस का मान एक तो पाँच के वर्ग के बीच में पड़ेगा, एक तो छत्तीस के वर्ग के बीच में, इन दोनों संख्याओं के बीच में पड़ेगा। तो हम दोनों संख्याओं के बीच से ही हल करेंगे। यानी देखिए हम कड़ी में अट्ठाईस को हम क्या लिख सकते हैं, पच्चीस प्लस में तीन, कड़ी में पच्चीस प्लस में तीन लिख सकते हैं। और क्या लिख सकते हैं, एक ये लिख सकते हैं, क्या देखिए छत्तीस माइनस में आठ लिख सकते हैं। इन दोनों से हम लोग हल करेंगे, दोनों से संख्याओं से मान जो आएगा वह समान आएगा। देखिए कैसे हल करेंगे। अब देखिए यहाँ पर पच्चीस, यानी पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है, पाँच होता है। यहाँ पर प्लस का निशान है तो प्लस लिखेंगे, ये थ्री थ्री है तो थ्री, तीन को ऊपर लिखेंगे। अब देखिए इस पाँच का दुगुना, पाँच दुना के दस, ये हो गया। अब देखिए इससे दस से हम लोग भाग देंगे इसमें तो दशमलव तीन हमें मिलेगा, क्योंकि नीचे हर में एक जीरो है, ऊपर जाकर एक अंक के बाद जीरो लग, दशमलव लग जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, पाँच दशमलव में तीन हमारा आंसर हो गया इस वाली संख्या से। अब इससे हम लोग हल करेंगे तो क्या आएगा, देखिए कैसे। यहाँ पर छत्तीस है तो छत्तीस को हम लोग क्या लिख सकते हैं, छत्तीस कड़ी के अंदर है तो छत्तीस कड़ी के अंदर है तो बाहर आएगा तो छः हो जाएगा, माइनस है तो माइनस को लिखेंगे, फिर उसके बाद ये आठ है तो आठ लिखेंगे, फिर उसके बाद देखिए क्या है, यहाँ पर देखिए इसका दुगुना हम करके बटे में लिखेंगे तो छः दूना के बारह, हम लोग भाग देंगे चार एकम चार, चार दूना के आठ, चार तीन बारह, यानी यहाँ पर मिला छः माइनस दो बटे में तीन। अब इससे भाग हम, हम लोग देंगे तो कितना आएगा, सिक्स सिक्स आएगा। तो छः में से छः में से हम लोग कितना माइनस करेंगे, माइनस दशमलव छः छः हम लोग माइनस करेंगे तो चार, अब यहाँ पर आ जाएगा कितना थ्री, अब ये देखिए यहाँ पर पाँच, यानी पाँच दशमलव तीन चार। यहाँ पर देखिए यहाँ पर पूर्ण रूप से मिल जा रहा है तो दशमलव के बाद दो अंक तक लिया जाता है संख्या, दो अंक तक पूर्ण रूप से मानी जाती है। तो यहाँ पर दशमलव के बाद तीन अंक मिल गया, तीन मिला तो यहाँ पर देखिए पाँच दशमलव तीन हमारा आंसर इससे भी आया और पाँच दशमलव तीन इससे भी आया। तो चलिए हम लोग चलते हैं दूसरे टाइप की क्वेश्चन की तरफ लेते हैं, इससे समझते हैं और कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं। देखिए यहाँ पर कड़ी में तिरानवे है, कड़ी में तिरानवे है। अब देखिए कड़ी में तिरानवे किन दो संख्याओं के वर्गों के बीच में आएगी, कड़ी में तिरानवे किन दो संख्याओं के वर्गों के बीच में आएगी। तो देखिए तिरानवे है, यहाँ आठ है, यहाँ पर इक्यासी है, तो इक्यासी आठ में तो आएगा नहीं, इक्यासी नौ के वर्ग में और दस के वर्ग में आएगा, नौ के वर्ग में और दस के वर्ग में आएगा। तो नौ का वर्ग इक्यासी होता है और दस का वर्ग हंड्रेड होता है। अब देखिए इसको कैसे हल करेंगे उसको देखिए। देखिए कड़ी में तिरानवे, तो कड़ी में तिरानवे को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये देखिए कड़ी में तिरानवे को हम लोग लिख सकते हैं क्या, इक्यासी, कड़ी में इक्यासी प्लस में बारह लिख सकते हैं, और एक ये लिख सकते हैं कड़ी में सौ माइनस कितना लिख सकते हैं, सात, ये लिख सकते हैं। ठीक, अब इतना लिखेंगे तो हमारे देखिए इससे कैसे हल करेंगे, कड़ी में इक्यासी का वर्गमूल कितना होता है, नौ होता है, यहाँ पर प्लस है तो प्लस लिखेंगे, बारह है तो बारह को लिखेंगे। अब देखिए आ नौ का दुगुना कितना, नौ का दुगुना हर में लिखेंगे, नौ दूना के अट्ठारह, छः कम छः दूना बारह, छः त्रि अट्ठारह, यानी नौ प्लस में दो बटे में तीन हमें मिला। अब इससे हम लोग भाग देंगे तो दशमलव छः छः आएगा, दशमलव छः छः इसमें ऐड कर देंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, नौ दशमलव छः छः हमारा आंसर आ गया। ये नौ दशमलव छः छः नाइन्टी थ्री का मान हमें है, नाइन्टी थ्री, नौ दशमलव छः छः। अब देखिए अब इससे हम लोग हंड्रेड से हल करेंगे तो देखिए ये सौ है, सौ है तो सौ का कड़ी में सौ है तो बाहर आएगा तो दस हो जाएगा, यानी सौ का वर्गमूल कितना होता है दस, माइनस है तो माइनस, सात है ऊपर तो सात लिखिएगा। अब दस का दुगुना करके हम लोग लिख देंगे यहाँ पर बीस, दस दुना के बीस। अब देखिए इससे भाग देंगे तो बीस तिहाई साठ होगा, तो अब देखिए बीस पच्चीस सौ यानी दशमलव तीन पाँच हमें मिला, तो इसमें से हम लोग घटाएंगे तो कितना दशमलव तीन पाँच हम लोग घटाएंगे तो हमें मिलेगा नौ दशमलव छः पाँच हमें आंसर मिलेगा, नौ दशमलव छः पाँच। यहाँ पर नौ दशमलव छः छः मिला, यहाँ पर नौ दशमलव छः पाँच, तो इस दोनों में दोनों मान वही आएगा, दोनों मान सही लिया जाएगा। अब देखिए अब छः सौ पचास से तीन वाली संख्याओं का वर्गमूल कैसे ज्ञात करेंगे उसको देखिए। तीन वाली संख्या का कड़ी में 650 है। अब देखिए इसको कैसे हल करेंगे, तो कड़ी में 650 तो इसमें मैंने 10 तक वर्गमूल लिखा, इसमें नहीं मिला, लेकिन यहाँ ये मिलेगा 10 से कहाँ तक, 30 तक की संख्याओं के वर्ग में मिलेगा। तो अगर आप लोग 30 तक की संख्याओं को वर्ग ज्ञात कर, वर्गमूल वर्ग आप लोगों को ज्ञात है तो इस तरह की संख्याओं का वर्ग ज्ञात कर लेंगे। आइए देखते हैं इसको कैसे हम लोग हल करेंगे। इसको देखेंगे तो कड़ी में 650, कड़ी में क्या दिया हुआ है, कड़ी में 650, इसका मान हमें ज्ञात करना है तो कैसे ज्ञात करेंगे। कड़ी में 650 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं क्या, 625 प्लस में 25, कड़ी में 625 प्लस में 25 लिख सकते हैं। अब इसको हम लोग देखेंगे कि किसकी संख्या के वर्ग के बीच में आएगा। तो देखिए 650 ये आएगा 25 के वर्ग की संख्या में और आएगा किसके, 26 के। तो आप लोग दोनों से हल कर सकते हैं किसको हम लेंगे। तो यानी मैंने 25 से हल कर रहा हूँ तो 625, 625 का वर्ग कितना होता है, 25 होता है। फिर देखिए यहाँ पर प्लस है तो प्लस, अब इसका पाँच पच्चीस का वर्ग मत निकालने लगिएगा, अगर 25 का वर्ग निकालने लगेंगे तो आंसर गलत आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर प्लस है तो ऊपर लिखेंगे पचास पच्चीस, अब बट्टे में इसका 25 का दुगुना 50, 25 का दुगुना 50 हो जाएगा, 25 से कम 25, 25 दुना के 50, यानी एक बटे में दो, यानी हमारा आंसर क्या आएगा, पच्चीस दशमलव पाँच हमारा आंसर आएगा, पच्चीस दशमलव पाँच। तो I hope दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिए और कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए कि वीडियो हमें किस कारण से अच्छी लगी, किस कारण से नहीं अच्छी लगी। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।